जय हिंद प्यारे दोस्तों, नमस्कार। वेलकम है आज की क्लास में आपका। और आज हम एक नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है average. तो average क्या होता है और इस पर अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैसे सवाल बनते हैं, उनको बारी-बारी से हम, अ, जो टाइप वाइज, लेवल वाइज और पूरा कंप्लीट आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं average का एक फार्मूला होता है sum of observation upon number of observation, अर्थात औसत बराबर पदों का योग बटे पदों की संख्या। इसमें टोटल मिला करके औसत में टू टाइप्स के क्वेश्चंस आपके बनते हैं। एक है बेस्ड ऑन नंबर्स, नंबर के आधार पर, और एक है बेस्ड ऑन लैंग्वेज प्रॉब्लम। तो आज की क्लास में हम लोग फर्स्ट टाइप पढ़ेंगे जिसका नाम है बेस्ड ऑन नंबर्स। यानी तो टाइप हम लोग पहले पढ़ने जा रहे हैं, टाइप आपका है ये फर्स्ट, तो टाइप फर्स्ट पढ़ेंगे आज, और ये है बेस्ड ऑन नंबर्स। और नंबर्स में स्पेशली हम पहले आपको बताने जा रहे हैं क्या नेचुरल नंबर पर कैसे सवाल बनेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो आइए, सबसे पहला मैंने सवाल दिया, तो पहले तो मैं आपको ये बता दूं औसत होता क्या है। तो एक्चुअली में किसी ग्रुप में जितने मेंबर्स हैं, जितने टर्म्स हैं, जितने पद हैं, है ना, उन सभी को किसी चीज को इक्वल पार्ट में डिवाइड करना ही औसत होता है। मान लो अगर हमारे पास 100 लोग हैं और मैंने कहा कि हमारे पास दस हजार रुपये थे, तो मैंने सभी लोगों को इक्वली सौ सौ रुपये डिवाइड कर दिया, तो अब टोटल सभी के पास इक्वली हंड्रेड हंड्रेड रुपीज आ गए, यानी hundred into hundred total amount कितना हो गया, टेन थाउजेंड। इसका मतलब बच्चों ये हुआ कि औसत का मतलब होता है एक ऐसा पार्टिकुलर अमाउंट जो सभी को बराबर बराबर डिवाइड किया जाता है। दूसरे शब्दों में बच्चों आप ऐसे भी समझ सकते हो, जैसे मान लो हमारे पास सौ बच्चे हैं, अब सौ बच्चों से सारा, किसी के पास सौ रुपये हैं, किसी के पास दस रुपये हैं, किसी के पास एक हज़ार रुपये हैं, तो सभी से मैंने रुपए ले लिए, और वो जब मैंने रुपए लिए और फिर उसको जब मैंने सभी लोगों को यानी सौ लोगों में बराबर बराबर जब बांटा तो सौ सौ रुपये आए। इसका मतलब बच्चों ये हुआ कि सौ लोगों के पास कुल मिलाकर के सौ रुपये हुए, है ना, प्रत्येक लोगों को सौ सौ रुपये हमने दिया, तो सौ गुणे सौ कितना हो गया, दस हजार हो गया। तो औसत का अर्थ होता है कि पार्टिकुलर एक ऐसा अमाउंट जो सबको हम इक्वली बराबर बराबर क्या कर सके, बांट सके बच्चों। तो आइए हम यहाँ पर आपसे पहला सवाल आपसे पूछ रहे हैं, वो क्वेश्चन क्या है वो देखिएगा ध्यान से। जैसे मैंने आपसे सवाल पूछा one plus two plus three, और इस तरीके से ये सीरीज आगे बच्चों बढ़ रही है। मान लो इस सीरीज का लास्ट टर्म्स क्या हो, फिफ्टी नाइन, और आपको बताना है का औसत बताइए, का औसत बताइए बच्चों।
तो ध्यान दीजिएगा, औसत जो होती है बच्चों मिड वैल्यू होती है। औसत कौन सी वैल्यू होती है बच्चों? मिड वैल्यू होती है। सबसे बीच वाली जो वैल्यू होती है बच्चों मिड वैल्यू, यानी उसे ही औसत बोला जाता है। तो यहां पर सबसे बीच में कौन सी वैल्यू होगी उसे निकालना है। तो अगर बच्चों ये सीरीज चल रही है जिसमें क्रमागत क्रमागत संख्याएं लिखी हैं, यानी एक का अंतर हो, दो का अंतर हो, तीन का हो या चार का हो, यानी कहने का अर्थ बच्चों है जब कोई सीरीज समांतर श्रेणी में लिखी होती है, एपी में लिखी होती है, तो उसका औसत निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, आपको average निकालना है इसका। तो average बराबर बच्चों क्या हो जाएगा, इसकी मिड वैल्यू, मिड वैल्यू आप जानते हैं, मिड वैल्यू निकालने के लिए पहला टर्म्स ले लो वन और लास्ट टर्म कितना है फिफ्टी नाइन, और इसका मिड निकालना है तो इसका औसत निकाल दो, यानी पहला term one last term fifty nine और इसको टू से क्या करो बच्चों डिवाइड कर दो, तो बच्चों कितना हो जाएगा सिक्सटी, सिक्सटी अपान टू बच्चों कितना हो जाएगा थर्टी। तो इस सीरीज का बच्चों औसत कितना हो जाएगा थर्टी हो जाएगा। तो जब भी किसी समांतर श्रेणी का, है ना, एपी का आपको औसत निकालना हो तो बच्चों क्या करेंगे, पहला term plus last term upon कितना बच्चों करेंगे टू करेंगे, और बहुत ही आसानी से आपका आंसर आ जाएगा। आइए बच्चों एक सवाल और यहाँ पर लेते हैं। जैसे मैंने आपको दिया one plus two plus three plus four और इस तरीके से बच्चों ये सीरीज जा रही थी, और लास्ट टर्म इसका मान लो बच्चों हंड्रेड है, क्या है इसका हंड्रेड है, तो इसका आपको क्या बताना है, क्या बच्चों औसत average बताना है क्या होगा। तो आप जानते हैं इसकी मिड वैल्यू क्या होगी, वन प्लस लास्ट टर्म बच्चों कितना है हंड्रेड अपान में कितना टू, तो बच्चों एक सौ एक, एक सौ एक बटे दो कितना हो जाएगा बच्चों फिफ्टी पॉइंट बच्चों कितना हो जाएगा फाइव। तो एक से लेके सौ तक की संख्याओं का बच्चों average यानी औसत कितना होगा फिफ्टी पॉइंट फाइव होगा, राइट। आइए कुछ और सवाल हमने यहाँ पर सवाल दे दिया आपको। क्वेश्चन नंबर थर्ड है मान लो आपका ये one plus two plus three plus four और बच्चों ये जा रहा है कहाँ तक नौ सौ निन्यानवे का आपको औसत बताना है। तो बच्चों कुछ नहीं करना है आपको, सेम फर्स्ट टर्म लिखना है प्लस लास्ट टर्म लिखना है और अपान बच्चों कितना करना है टू करना है। <clears throat> तो एक हज़ार अपान में कितना टू, ये बच्चों कितना आ जाएगा फाइव हंड्रेड, राइट। आइए बच्चों एक और सवाल यहाँ पर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। जैसे आपको भी बोलता है one plus two plus three plus four plus और इस तरीके से आप जा रहे हैं यहाँ से उन्नीस सौ निन्यानवे, तो बच्चों क्या करेंगे, इनका औसत क्या निकलेगा, फर्स्ट टर्म कितना है वन प्लस लास्ट टर्म कितना है उन्नीस सौ निन्यानवे अपान में बच्चों कितना टू। ये उन्नीस सौ निन्यानवे बच्चों एक ऐड करोगे कितना हो जाएगा दो हज़ार बटे कितना दो, तो बच्चों कितना आ जाएगा एक हज़ार। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा बच्चों एक हज़ार इसका औसत हो जाएगा, राइट है। आइए बच्चों कुछ और सवाल लेते हैं। इससे क्वेश्चन नंबर आपका फिफ्थ देखिएगा, दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ, और बच्चों इस तरीके से मान लो आप बढ़ रहे हैं और यहाँ पर लास्ट नंबर हमने ले लिया एक सौ दो। तो इस सवाल का बच्चों अर्थ यह है कि दो से लेकर के एक सौ दो तक जो आपके इवन नंबर्स हैं उनका औसत बताना है। तो बच्चों यहाँ पर भी एपी है, यानी यहाँ पर भी बच्चों दो दो का डिफरेंस है। तो जब बच्चों डिफरेंस सेम रहता है तब कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है बच्चों। पहला टर्म लिखो दो, लास्ट टर्म बच्चों कितना है एक सौ दो, और इनका औसत कितना हो जाएगा दो से डिवाइड करेंगे बच्चों। तो एक सौ दो में दो ऐड कर दोगे बच्चों कितना हो जाएगा एक सौ चार बटे दो, तो इसको डिवाइड कर दोगे बच्चों कितना आ जाएगा बावन, फिफ्टी टू, राइट। बहुत ही सिंपल है बच्चों, बहुत ही आसानी से आइए बच्चों यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स देख रहे हैं। तो ये पर आप देखेंगे ना, यहाँ पर one plus three plus five plus seven और लास्ट में प्लस क्या है ट्रिपल नाइन, यानी ये जो बच्चों सीरीज चल रही है ये विषम संख्या यानी ऑड नंबर्स की सीरीज, सीरीज चल रही है। तो इसका भी औसत निकालने का वही सेम तरीका है। पहला टर्म्स कितना है वन प्लस लास्ट टर्म कितना है नौ सौ निन्यानवे अपान में बच्चों कितना टू, तो ये बच्चों होगा एक हज़ार और एक हज़ार बटे में कितना दो, तो यहाँ से बच्चों कितना आ गया फाइव हंड्रेड, राइट। अब आइए इस क्वेश्चन को करेंगे। दूसरी सीरीज है इक्यावन प्लस बावन प्लस तिरपन और लास्ट में कितना है फाइव हंड्रेड। तो नेचुरल नंबर की बच्चों सीरीज चल रही है। तो यहाँ पर भी फर्स्ट टर्म कितना है फिफ्टी वन और लास्ट टर्म कितना है फाइव हंड्रेड, अपान में बच्चों कितना है टू है, तो ये कितना आ जाएगा पाँच सौ बच्चों कितना इक्यावन बटे कितना दो, तो पाँच सौ इक्यावन का आधा कितना हो जाएगा दो सौ पचास और पच्चीस, तो दो सौ बच्चों कितना पचहत्तर, दो सौ पचहत्तर पॉइंट कितना फाइव, ये हो जाएगा, राइट। आइए बच्चों एक और सवाल है आपका, फर्स्ट टर्म कितना है चालीस चौवालीस अड़तालीस, ये भी आपकी एपी है एक प्रकार की, इसमें फोर का डिफरेंस है यानी चार का टेबल लिखा हुआ है। तो यहाँ पर भी फर्स्ट टर्म बच्चों कितना है चालीस और लास्ट टर्म कितना है चार सौ बच्चों बीस, अपान में कितना दो, तो चार सौ बीस और चालीस कितना हो गया चार सौ बच्चों कितना हो गया साठ बटे में कितना दो, तो इसको कर लो काट दो, दो से कट जाएगा कितना छियालीस, तो छियालीस यानी तेईस दूनी छियालीस होता है, तो दो सौ बच्चों कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नाइन्थ हम देखेंगे। अठारह के पहले बत्तीस गुणजों का आपको बच्चों औसत बताना है, राइट। तो आइए, इसका मतलब बच्चों ये हुआ कि अगर आप इसकी सीरीज लिखना चाहें तो गुणज का मतलब होता है 18 का यहाँ पर टेबल लिखना है आपको, यानी 18 के पहले 32 गुणज का अर्थ है कि 18 गुणे एक अठारह, ये इसका पहला गुणज है। दूसरा गुणज क्या होगा, 18 गुणे दो कितना बच्चों, 36, और तीसरा गुणज होगा अठारह तीन कितना बच्चों, चौवन। इस तरह से बच्चों बढ़ते रहेंगे बढ़ते रहेंगे। इसका जो लास्ट वाला टर्म होगा बत्तीसवां गुणज क्या होगा बच्चों, अठारह गुणे कितना, बत्तीस, राइट। तो इसका जो बच्चों लास्ट टर्म आएगा वो कितना आएगा, अठारह गुणे बत्तीस। तो बस आपको औसत निकालना है, तो पहला टर्म बच्चों कितना होगा, 18 प्लस लास्ट टर्म बच्चों कितना हो गया, 18 इंटू थर्टी टू अपान बच्चों कितना, 2। बच्चों यहाँ पर आप 18 कॉमन ले सकते हैं, तो 18 अगर आपने कॉमन लिया तो 18 ब्रैकेट में बच्चों क्या बचेगा, है ना, यहाँ बचेगा 1 प्लस इधर तो अठारह साढ़ा कट जाएगा, कितना बचेगा बत्तीस अपान में कितना टू। तो दो से बच्चों आप अठारह को नौ बार काट दोगे, राइट, और बत्तीस और एक बच्चों कितना होता है तैंतीस, तो नौ गुणे बच्चों कितना हो गया तैंतीस। इसको आप गुणा कर दिए, नौ तो कितना हुआ सत्ताईस और सत्ताईस और इधर दो कितना हो जाएगा उनतीस, तो दो सौ बच्चों कितना आ जाएगा सत्तानवे आ जाएगा, राइट आंसर, राइट। इसी प्रकार का बच्चों ये सवाल है, <clears throat> आइए इसको करते हैं एक बार। तो बच्चों यहाँ पर क्या बोला गया, चौबीस के पहले तीस गुणजों का आपको औसत बताना है। तो पहला गुणज क्या होगा चौबीस गुणे एक चौबीस, दूसरा क्या होगा चौबीस गुणे दो बच्चों अड़तालीस, तीसरा क्या होगा चौबीस तिया कितना बच्चों बहत्तर। इस तरह से बढ़ते रहेंगे। और चौबीस के पहले तीस गुणज, तो लास्ट वाला बच्चों टर्म कौन आएगा, चौबीस गुणे बच्चों कितना तीस। बस, तो आप फर्स्ट टर्म ले लीजिए चौबीस और लास्ट टर्म बच्चों कितना हो जाएगा चौबीस प्लस बच्चों थर्टी अपान में कितना टू। इधर से ट्वेंटी फोर आप कॉमन ले लेंगे, ट्वेंटी फोर कॉमन, यहाँ बचेगा बच्चों क्या, इधर चौबीस से चौबीस कट जाएगा तो एक प्लस फिर चौबीस से चौबीस कट गया तो बच्चों एक, यहाँ एक बचा, इधर एक और इधर बचा बच्चों चौबीस, सॉरी गुणा है यहाँ पे, सॉरी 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 यहाँ पर गुणे लगा लिखा हुआ है ना, यहाँ पर तो सही था, हाँ यहाँ पर भी बच्चों ठीक है, तो यहाँ पर था तो ये चौबीस से चौबीस कट गया बच्चों, कितना बचेगा तीस, अपान में कितना दो, तो दो से बच्चों कट गया कितना बारह, तो बारह गुणे तीस और एक कितना इकतीस।
ठीक है, तो अब आप यहाँ पर गुणा कर लो, बारह एक कितना होता है बच्चों, बारह, बारह तिया छत्तीस, एक कितना बच्चों सैंतीस, तो यहाँ से कितना आ गया तीन सौ बच्चों बहत्तर। तो इस प्रकार के सवालों को आप आसानी से कर सकते हैं। ये रहा पहला टाइप। अब इसके बाद सेकंड टाइप को हम लोग डिस्कस करेंगे, तो अभी इतना ध्यान से पढ़िए, इसके नोट्स बनाइए। मिलते हैं आपसे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।